वेल्कम फ्रेंट्स ये हमारा जो है फोटोसौप का क्लास 10 थै और नाहीं गोग जो है इमेज के बारे में और कुछ पार्ट जो है लेयर के बारे में भी सिखें गे इसमें तो सबसे पहले देखते हैं कि नियू लेयर जो है एक नया लेयर बन जाता है और कोई भी नाम दे कर कि आप एक नया लेयर बना सकते जैसे कि आमने हैकार के नाम से बनाया है उसके बाद जो है डूब्लिकेट लेयर एक और डूब्लिकेट लेयर बना सकते हैं कोई भी नाम देकर कि इसी लेयर का यह डूब्लिकेट लेयर बन गया है उसके बाद जो है आप यहां से डूब्लिके उसके बाद जो है लेयर पे जाते हैं और लेयर सेट एक लेयर सेट एक तरह से खोल्डर होता है आप इसको बना सकते हैं और जितने भी लेयर है आप इसको इसके अंदर ऐसे उट कर सकते हैं यहां से इस लेयर के अंदर इसको रख सकते हैं यहां से अगर आप चेक करना चाहते है कि यह सारे लेयर सेट के अंदर गया है कि नहीं गया तो आप इसको लेयर को ऐसे बंद कर सकते हैं और खोल सकते हैं कि अभी एक ही लियर इसके अंदर गया है आप इसको ऐसे रखी गा यह देख में अभी कमें हमें एक ही लिया लेयर सेट के अंदर lira दो यहां कि अब देखते हैं कौन-कौन कितने यह देखो तीन लेएर इसके अंदर चला गया आप इसको बंद करके भी देख सकते हैं खौन के देख सकते हैं तो इसी तरह से जहां लेएर सेट बन गया करना चाहते हैं लेयर सेट को डिलीट कर सकते हैं दो डिलीट करना चाहते हैं लेयर सेट को डिलीट कर सकते हैं यह देखिए पूरे प्रेक्टर सही डिलीट होगे क्योंकि लेयर वो जो है सारे folder जो यह फाइल जो है वो लेयर सेट के अंदर था इसलिए यह पूरे पूरे डिलिट हो गया था फिर से अंडू करके वापस हमने ले आए यहां से प्रोपरटीज के बारे में आप information ले सकते हैं इसके बाद solid color आप यहां से use करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, यहां से कौन सा color use करना चाहते हैं, यह देखिए, कैसे करना चाहते हैं, यह सारे layer में use हो गया, आप दिखेगा आपको, उसके बाद जो है, layer हमारा यह हो गया, gradients use करना चाहते हैं, gradients use कर सकते हैं, अलग-अलग grad लेयर के अंदर इस तरह से यह देखी ग्रिटेंट्स यूज कर सकते हैं लेयर के अंदर यह सारे ओप्संस होते हैं आप इन सब को यूज कर सकते हैं यह सारे जो हैं Contents, Brightness, यह सारे Change करके देखेंगे, यह सारे Layer के अंदर ही होता है, भोई अभी चाहिदे differences इसमें नहीं दिखाता है, यह सारे Layer का options है और Layer के लिए होता है, Group on Group, Resize, यह सारे यह आप यूज करके देखें तो मlorzh लिसी बाग इन्डो करूंगा वापस भजाएगा बाकि जो है इजरेंट करना है यह सारे चीज करेंगे देंटे लेयर के पीछे ही दिखेंगा उसके बाद हाद आता है उसलेक्ट करेंगे सारESE स्लेक्ष्ट हो जाएügen डिस्लेक्षिन हट जाएगा उसके बाद जैसे मैंने यहां को स्लेक्शन लेलिया है आप चाहे ऑफ सिलेक्ट भी कर सकते हैं जाके इंवर्स पर बाहर के अडोल पर सनफ हो जाएगा उसके बाद जहाँ इसकी तररर्ज देना है या कलर करना- यह देखी यहांसे अब इसको चेंज बर सकते हैं से इसे लेक्ट किया और फेडर कोई बॉर्डर बनाने के लिए यूज होता है या फिर दुंदला इसको करने के लिए यूज़ता है अब इसके ओपर अगर मैं श्ट्रॉक करता होती है पिक्चर जो भी कलर होगा वह विखर के आएगा यह हमगों लेयर स्लेक्ट करना होगा हमें पहले समसे पहले इकॉम सा लेयर प्मारा है और उसके बाद श्ट्रॉक करना होगा यह देखी इस तर से जो हम लोग इसको योज़ कर सकते हैं रहो गया उसके बाद बोर्डर कैसा देना चाहते AUब कितना देना चाहते को योज़ कर सकते कि करना चाहते हैं पहुंच करता हूँ यह देखिए यहां से जाकर की जो है हम लो एक्सपेंट करेंगे इसको बढ़ा सकते हैं बारह यह देखिए बढ़ गया उसके बाद जाहां नेयर पी जाकर करके यह कंट्रास्ट करोंग नीचे फटला उजाए तो पहुंच यह चाहती है चोटा हो गया उसके बाद जो है वोडिपाय में यही रह गया गलो किसी चीज को जहां विखराना है सेलेक्शन को कंट्रोल टी फिर ट्रांसफोर्मेशन यह वही काउं करता है इस बोडर में आप कलर देना चाते हैं जो भी देना चाते हैं दे सकते हैं तो इस तरह से जह हो लो इसको यूज कर लिए अगला हमारा होगा यह फिल्टर और यह आगे अगली क्लास में हो जहां नेक्स्ट चीज क को देखेंगे ती है हमारा क्लास यही पर हम लोग स्टॉप करते हैं नेक्स्ट क्लास को फिर देखेंगे